आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा आयोजित हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति परीक्षा से जुड़ी एक बड़ी अपडेट। जैसे कि आप सबको जानकारी होगा कि सोनी कुमारी ने 11 और 13 जिलों को लेकर के हाईकोर्ट में केस फाइल किया है और इस मामले पर अभी तक फाइनल फैसला नहीं आ पाया है 11 और 13 जिलों को लेकर के। जी हां, आपको बता दें इस मामले पर फाइनली जो है आज यानी कि इक्कीस फरवरी 2019 को भी इस मामले पर सुनवाई चली और फाइनल फैसला आज भी नहीं आ पाया। आपको बता दें इस मामले पर अगली सुनवाई आप यहां पर देख सकते हैं कि 9 अप्रैल 2019 को होनी है। जी हां, आपको बता दें 11 और 13 जिलों को लेकर के जो हाईकोर्ट में केस फाइल हुआ था, फाइनली इस केस की अगली सुनवाई अब 9 अप्रैल 2019 को होनी है। कि याचिकाकर्ता का कहना है कि अनुसूचित जिलों की रिक्तियां के विरोध सिर्फ उसी जिले के स्थानीय निवासी आवेदन दे सकते हैं जिस जिला की रिक्तियां विज्ञापित है। कहने का मतलब स्पष्ट है कि रांची जिला की रिक्तियों के विरुद्ध सिर्फ रांची जिला के स्थानीय निवासी ही आवेदन कर सकते हैं, ये कहना था याचिकाकर्ता का। जानकारी होगा कि इस मामले पर जब पहली सुनवाई चली थी तो हाईकोर्ट के माननीय जस्टिस महोदय ने ये टिप्पणी की थी कि झारखंड सरकार की जो नियोजन नीति है वो प्रथम दृष्टि में ही असंवैधानिक प्रतीत होता है। साथ ही आपको ये भी जानकारी दे दे कि हाईकोर्ट ने किसी भी तरह की जो है भर्ती पर रोक नहीं लगाया है, लेकिन हाईकोर्ट ने ये टिप्पणी जरूर की थी कि जो भी फैसला आएगा इस पूरी भर्ती प्रक्रिया पर लागू होगा। और इसके साथ साथ अब जब भी जेएसएससी की तरफ से टीजीटी का जिस किसी भी ज़िले का रिजल्ट जारी किया जाता है, वहां पर आप देखिए गौर से तो आपको नोट में देखने को मिल जाएगा कि हाईकोर्ट में चूंकि सोनी कुमारी ने ग्यारह और तेरह जिले को लेकर के केस फाइल किया है, जो भी हाईकोर्ट का फैसला आएगा प्रक्रिया पर लागू होगा। फाइनली अब इस मामले पर अगली सुनवाई चार अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को होनी है। इस अपडेट में बस इतना ही। अब देखना यह है कि चार अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को भी फैसला हो पाती है या फिर आगे और भी तिथि मिलती है। फिलहाल इस अपडेट में।